हेलो एवरिवन वैलकम टू एग्रिकल्टर वीजन ऑनलाइन प्लैटफॉर्म इस वीडियो में अपने क्लास 11 केस एड़ लेशन को कंप्लेट करेंगे जिसका नाम है सब्जियों का वर्गी करन चलिए लिखते हैं सब्जियों का वर्गी करन सब्जियों का वर्गी करन क्या होता है सब्जियों का वर्गी करन वो अपने पढ़ लिया था अपने पढ़ रहे थे ग्रहावाटी का और कॉमर्शिल परपत से सब्जियों की खेती ववसाइक सतर पर सब्जियों की खेती यह दो टोपिक अपने को इस वीडियो में कवर करने हैं सबसे पहले अपने देखते हैं ग्रहेवाटिका एक नमबर कि ग्रहेवाटिका कि सतर पर सबजियों के खेती ग्रहेवाटिका सतर पर सबजियों के खेती या इसको बोलते हैं किचन गार्डनिंग इसको छोटा सा लिख देते हैं किचन गार्डनिंग या देखना किचन गार्डनिंग बोला दता है किचन गार्डनिंग क्या होता है अपने घर की जरूरतों को पूरा करने के लिए सबजी की जरूरतों को पूरा करने के लिए बाजार से नहीं लाने पड़े पेसे नहीं लगाने पड़े इसके लिए अपने जो अपने घर के आसपास पड़ी हुई खाली जमीन का जो करते हुए जहांपर सबजी की बुआई करते हैं बाड़ी लगाते हैं उसको गरहवाटी का या किचन गार्डनिंग बोला जाता है अपनी जरूरतों के लिए सिर्फ अपनी जरूरतों के लिए ये किया जाता है काम चलिए लिखते हैं परिवाटा गर के आसपास पड़ी हुई खाली जमीन गर के आसपास पड़ी हुई खाली जमीन पर परिवार की निज्जी आवशक्ताओं को आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए सबजियां उगाना गरहे वाटिका कहलाता है गरहे वाटिका कहलाता है गर की जरूरतों को पूरा करने के लिए गर के आसपास पड़ी हुई खाली जमीन को उप्योग करना गरहे वाटिका कहलाता है इसके बाद अपने बात करते हैं गरहे वाटिका के लाग देखिए बहुत अच्छा टोपिक है ग्रहे वाटिका के लाब ठीक है क्या लाब हो सकते हैं ग्रहे वाटिका के क्या क्या लाब होते हैं ग्रहे वाटिका के देखिए एक तो अपने को ताजावे फ्रेज सब्जियां मिलेगी एक बात दूसरी बात पेसा नहीं लगेगा तीसरी बात बाजार नहीं जाना पड़ेगा चोथी बात आराम से अपना टाइम पास हो सकता है सबजीयों को लगाने के लिए उसमें निराई गुडाई करने के लिए पानी देने के लिए कुछ उसमें गूम सकते हैं तो गर्क में सभी सद्धियों का टाइम पास भी हो जाता है, सबजिया मिलती है, पैसे भी ने लगते, और बाजार जाने में समय की भी बचत होती है, और खाली पड़ी जमीन का भी सुदूपयोग हो जाता है, ठीक है, ये सारी बातें इसके आप लाब है, एक एकर के लाब को परिवार के सभी सद्धियों के आवशक्ता के अनुशार शुद्वे, ताज़ा, सबजी प्राप्त होती है, शुद्ध होगी और ताज़ा होगी, पुराणे सड़ी गली सबजियां नहीं होगी, दूसरा गरों के चारों और पड़ी खाली भूमी का सद्धूप्योग होता है, खाली पड़ी भूमी का सद्धूप्योग हो जाएगा, तेसरा पॉइंट अपने देखते हैं, गर के सभी सद्धूप्योग का व्यायाम का अच्छा सादन है, व्याम मच्छे से हो जाएगा, अगला पॉट देखते हैं, रसोईगर वय सन्नानगर के पाने का सद्धूप्योग, मतलब नहाने वाला वयर रसोई में बरतन साप करने का जो पाने होगा, उसका सद्धूप्योग होता है, उसका क्या हो जाएगा, सद्धूप्योग हो जाता है, इसके बाद में पांच्छान, वया कूड़े करकट का भी सद्धूप्योग होता है, इसके बाद में गरहवाटि का मनोरंजन टाइम पास का साधन है गरहवाटि का क्या है मनोरंजन का साधन है छटी बात करते हैं सबजियों के साथ फूल वैर फल भी प्राप्ट होते हैं सबजियों के साथ क्या हो जाएंगे फूल वैर फल भी अपने को प्राप्ट हो जाएंगे उसके बाजे सब्जियों को खरीदने के लिए बाजार नहीं जाना पड़ेगा जिससे समय की बच्चत होती है बाजार में नहीं जाना पड़ेगा जिससे अपने समय की बच्चत होती है उसका उप्योग अपने कुछ कारे करने या पढ़ाई करने में लगा देंगे और बाजार की तुलना में उत्तम गुणुवता की सबजी मिलती है सबजी मिलती है ठीक है कि पेस्टिसाइड वगरा का यूज नहीं क्या ज़सकता परिवार के सद्दस्यों वे बच्चों को सीखने का आउसर मिलता है मतलब कुछ चीज़ें अपने को सीखने के लिए मिलती है उसके बाद में अधिक सबजीयों का प्रयोग करने से यनि सबजीयों जादा खाएंगे प्रयोग करने से खाद्यान कनक की बचत होती है भई खाद्यान की बचत होती है कनक बचेगी है दस पॉइंट पढ़ लिए उसके बाद में समयम दुवारा उगाई गई सबजीयां ग्यारा नमबर समयम दुवारा मन ने बना लेते ना मेनने उगाई है तो बहुत अच्छी है समयम दुवारा उगाई गई सबजीयां मनों वेज्ञानिक रूप से स्वाद्दिष्ट होती है अपने को अपनी लगाई होई होगी तो क्या लगेगी स्वाद्दिष्ट लगेगी सबजीयों के सबजीयों के क्रेय करने नय करने से पैसों की मतलब रूपय होगी बचत होती है जिससे परिवार की आए बढ़ती है ठीक है उसके बाद अपने बात करते हैं परिवार की आए बढ़ती है तेरवां गर के आसपास का गर के आसपास का वात्तवरन सोंद्रय पुर्ण होता है सुंदर दिखने लग जाता है गर के आसपास का वात्तवरन यदि सबजीयां फोल हो है फल लगाए होंगे अंतिन सबसे बड़ा फाइदा गर्यावाटिका के सबजियों में कीट नाशक वे डोग नाशक वे पुरुरकों का प्रयोग नहीं होता या सीमित होता है यानि कि उपयोग कम ही किया होगा इसलिए वो क्या होती है अच्छी होती है जल्दी से इसको नोट डाउन केजिए वरना वीडियो को पोच कर स्क्रेंशोट लेजिए हनजी गर्यवाटिका के बारे में पड़ा था कि क्या गर्यवाटिका होती है और इसके क्या लाब होती है अब ग्रहावाटिका वो बनाया कैसे दाता है ये भी तो बड़ी समस्या की बाद है तो ग्रहावाटिका का अभी विन्यास लिखते हैं ग्रहावाटिका का अभी विन्यास ले आउट अभी विन्यास को बोलते हैं ले आउट ले आउट ठीक है तो जब जब अपना प्रिवार होता है ना 5 से 6 सद्शियों का तो उसके लिए 25 इंटू 10 मिटर का स्थान इनफ रहता है प्रयाप्त रहता है सब्जियों के लिए लिखते हैं इस बात को एक उस्थ प्रिवार मतलब 5 से 6 सद्शियों को एक उस्थ प्रिवार कोश्टक में 5 से 6 सद्शियों प्रिवार को एक उस्थ प्रिवार को वर्स बर सब्जी एक उस्थ प्रिवार को वर्स बर सब्जी प्राप्त करने के लिए प्राप्त करने के लिए 25 इंटू 10 मिटर का छेत्रफल प्रियाप्त रहता है यह छेत्रफल बहुत होगा उनको 25 इंटू 10 मिटर का छेत्रफल प्रियाप्त रहता है ग्रहवार्टिका का ले आउट करते समय निमल लिखित बातों का ध्यान रखना ची है ग्रहवार्टिका का ले आउट ले आउट करते समय निमल लिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए कौन-कौनसी वो बाते हैं जिनका अपने को ले आउट करते समय ध्यान में रखना चीए एक-एक करके अपने पड़ते हैं सबसे पहले कौनसी बात का ध्यान रखना चीए पहला ग्रहवार्टिका या किचन गार्डनिंग गर के समीब होना चाहिए ग्रहवार्टिका गर के नजदीक होना चाहिए सर गर के नजदीक क्यों होना चाहिए जिससे खाली समय में परिवार के सबीस दश्या उसकी देखवाल कर सकते हैं जिससे खाली समय में परिवार के सबीस दश्या देखवाल कर सकते हैं यानि कि सारे जो गर के गर वाले हैं वो इसकी आराम से देखवाल कर सकते हैं खाली समय में दूर होगा थोड़ी दूर होगा गर से तो मेरे जैसा आल्स कर जाएगा कौन जाएगा उतने दूर इतने दूर जाओंगा वापस आओंगा इतने में टाइम पेश्ट होगा तो वो नहीं जाएगा ठीक है इसलिए गर के नजदीक होना चाहिए दूसरी बात अपने पढ़ते हैं अपने पढ़ता था रसोई गर वैर सनान गर से निकले पाने का सदूप्योग ओसके जो अपने घर से रसोई से पाने निकलता है या सनान गर से पाने निकलता है उसका भी सदूप्योग होसके बुमी को बुमी को उप्जाव बनाने के लिए उपजव बनाने के लिए जेवी खाद का उपयोग करना चाहिए भुमे को ये उपजव बनाना है तो कार्बनिक खाद का जेवी खाद का उपयोग करना चाहिए खाद का उपयोग करना चाहिए उरूर का नहीं करना चाहिए फशल चकर के सिदानतों की पालना करने चाहिए फशल चकर सिदानतों की पालना करने चाहिए फशल चकर अपनाना चाहिए पांचवां सब्जियों की बुवाई सद्धेव पंक्तियों में करने चाहिए सब्जियों की बुआई है वो हमेशे आप पंक्तियों में करने चाहिए शिक्स नमबर पॉइंट ग्रिश्यम रित्व में बाड के पाश बेल वाले बेल वाले सब्जी लगाने चाहिए क्यों लगाने चाहिए क्योंकि बाड पर बेलों को चड़ा देंगे तो क्या होगा कि एक ओट आजाएगी गरम हवाय अर्थात लू सब्जियों को प्रभावित नहीं करेगी साथ वाँ सर्दियों में बाड के पाश मट्र लगाने चाहिए सर्दियों में बाड के पास मट्र लगाने चाहिए आठ हुआ पॉइंट के अपने बात करते हैं जड़ वाली सब्जियों को मौसम के अनुसार मेडों पर ही लगाने चाहिए डोड़ियों पर लगाने चाहिए जड़ वाली सब्जियों को क्यों की जड़ उनकी ज्यादा गहरी जास के नौवा सब्जियों की दो तिन कतारे लाइने दो तिन लाइने लगा कर बाकी आठ दस तिन के अंत्राल पर लगाने चाहिए अंत्राल पर लगाने चाहिए जिस से सब्जी लंबे समय तक चल सके यानि की कोई फसल की अपने कोई सब्जी की दो लाइने लगा दी या तीन लाइने लगा दी उसके बाद में ऐसे नहीं हो जो भी अपने आठ दस लाइने लगाने हो एक दिन में लगा दें आठ तस दी रुक जाए फिर वो लगा दें फिर दो लैने और लगा दें फिर दो लैने और लगा दें ऐसे तीन या चार श्टेप में अपने को सब्जियां लगाने चाहिए जिससे सब्जी को लंबे समय तक अपने चला सकते हैं लंबी आवदी की फसलों के मद्य कम आवदी की फसलों को लगाना चाहिए जिससे टमाटर वैर बैंगन के बीच मुली गाजर वैर सल्जें लगा सकते हैं अंतिम पॉंट देखते हैं क्या सावदाने रखने चाहिए प्रयाप्त अधिक स्थान होने पर स्थान होने पर केला पपीता निम्बू अधि फलो रक्ष लगाने चाहिए जो स्थान भी कम गेरें और अपने को उत्पादन भी देश कें इसे फलो रक्ष अपने को लगाने चाहिए वेवसाइक स्थान पर सब्जियों की खेती अब बात करते हैं अपने दो नमबर एक नमबर था ग्रेव आटिका दो नमबर है वेवसाइक स्थान पर सब्जियों की खेती ठीक है वेवसाइक स्थान पर सब्जियों की खेती क्या होता इससे खेती बड़े स्केल पर कीजाती है, बड़े पर कीजाती है और इसका जो पेसे कमाना होता है दो परकार की होती है, टर्क reneg और मार्केट गार्ड reneg. इसको डिटेल से अपने अगली विडियों पड़ेंगे, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि क्या होता ह यह है शबजीयों की खेती बड़े पेमाने पर की जाती है तथा इसका मुख्य उदेश्य पैसा कमाना होता है इस से प्राप्त उत्पादन को उत्पादन को लोकल मतलब स्थानिय या दूरस्त बाजारों में बेज़ा जाता है इस आदार पर यह है दो परकार की होती है जो निमनानूसार है सबसे पहला आता है ट्रक गार्डनिंग और दूसरा आता है मार्केट गार्डनिंग ठीक है ट्रक गार्डनिंग और मार्केट गार्डनिंग अभी अपने पढ़ेंगे कि ट्रक गार्डनिंग क्या होता है और मार्केट गार्डनिंग क्या होता है जल्दिस इसको नोट कीजिए वरना स्क्रिंशोट ले लीजिए हैं हाँ जी अपने बात करते हैं साइक स्तर पर सब्जियों की खेती पहला आपने पढ़ेंगे मार्केट गार्डनिंग दूसरा पढ़ेंगे ट्रक गार्डनिंग सबसे पहले मार्केट गार्डनिंग ठीक है मार्केट गार्डनिंग क्या होता है मार्केट मतलब मार्केट बाजार बाजार में यह सब्जियां बेची जाती है तो ट्रक गार्डनिंग वाली कहां खेतों में बेची जाती है सब्जियां तो दोनों बेटा बाजार में ही बेची जाएगी तो मार्केट गार्डनिंग क्या होता है कि इन सब्जियों को नीरस्ट जो नजदी किया स्थानिया बजार में बेची जाती है इस प्रकार की जो खेती होती है मार्केट गार्डनिंग वह है वह है बाजार के नजदीक वाले छेतर में होती है वहां पर भूमे महंगी होती है इसलिए सगन खेती की जाती है और इसमें ज्यादातर वही सबजी बोय जाती है जिसकी बाजार में मांग अधिक हो चाहिए वो जल्दी खराब होने वाली हो चाहिए वो लेड़ तक चलने वाली हो परन्तु उसकी बाजार में मांग अधिक होनी चाहिए ठीक है बाजार में मा उत्पादित सब्जियां स्थानिय बाजार में बैच्ची जाती है तथा बाजार मांग के आदार पर सब्जियों की खेती की जाती है जितने बाजार के मांग होगी उसी के आदार पर सब्जियों की खेती की जाती है यह बुमे बाजार के नजदीक होने के कारण महंगी होती है इसलिए यहां सगन खेती की जाती है यहां पर कौन से खेती की जाती है सगन खेती मतलब बहुत ज़्यादा फसले सगन रूप से ले जाती है इसलिए यहां सरम परदान खेती है तो सरम क्या मैंने ज़्यादा करने पड़ेगी इसलिए यह सरम परदान खेती है तो महनत अपने को क्या होगी ज़्यादा करनी पड़ेगी इसके बाद में अपने बात करते हैं कि इसमें विशेश रूप से फूल गो भी पता गो भी गाज़ा टमाटर पालक में थी कि इसमें मुख्य रूप से गाज़र टमाटर पता गो भी फूल गो भी आवाज आ रही है न संदी संदी जाने पैचाने पालक में थी पालक में थी है आदि उक्य रुप से आदि सबजिया बोई जाती है थीक है पालक में थी है मटर है गाजर है अलू है है थीक है तो आधुनिक मार्गेट गारडनिंग की विशेश ता है आदूनिक मार्केट गार्डनिंग की विसेश्ता हैं आदूनिक गार्डनिंग की क्या क्या विसेश्ता हैं इनको अपने पढ़ते हैं तो देखिए आदूनिक गार्डन की विसेश्ता हैं होती है कि यहां की फारम जो होती है बुमी अधिक महेंगी होती है पहले इन फार्मों की बुमी अधिक महेंगी होती है इन फार्मों की बुमी क्या होगी? अधिक महेंगी होगी दोसरी बात अपने करते हैं इन थार्मों की बाजार से अधिक्तम दोरी बेश्टो 25 किलोमेटर हो शक्ती है यानि कि 20 से 25 किलोमेटर दिक्तम दोरी हो सकती है इन फार्मों का छेतरफल सेमित होता है छोटे छेतरफल होगा क्योंकि बुमी महेंगी होगी तो अपने ज़्यादा खरीद नहीं सकते चोथा बाजार की मांग के आदार पर गहन खेती करके गहन केती करके उत्पादन बढ़ाया जा सकता है गहन केती करेंगे बाजार के आदार पर खेती करेंगे और उत्पादन बढ़ा लेंगे इन छेत्रों में सर्मिकों की मांग वै मजदूरी देखो महेंगी चीज बेचोगे तो आपको दाम भी महेंगे देने बढ़ेंगे मजदूरी अधिक होती है मांग भी अधिक होगी और मजदूरी भी अपने को जादा देने बढ़ेगी छट्टे पॉइंट के अपने बात करते हैं इन फार्मों पर नवीन तम क्रिशी तकनिक अपनाई जाती है इन फार्मों पर नई कर्शी जो तकनिक होगी उनको अपनाई जाएगा सब्जियों की तुड़ाई प्राय सुबह के सम्में करके ताजा सब्जियां सब्जियां बाजार में बेजी जाती है ताजा सब्जियां बाजार में बेजी जाएगी एड़ नमबर पॉइंट के यदे अपने बात करें है इन फार्मों पर शिंचाई के सादन कम होते हैं ठीक है और अंतिया पॉइंट के दिबात करें है सब्जियों के परिवान पर कम खर्च लगता है खर्चा क्या होगा? कम होगा अब दूसरा अपने यदे बात करें है तो ट्रक गार्डने ट्रक गार्डनिंग ट्रक गार्डनिंग क्या होता है? कि इसमें ट्रकों में बरकर सब्जियों को खेत से बाजार तक पहुंचाया जाता है ट्रकों में बरने के अपने को क्या जरूरत पड़ी? कि ये खेत बहुत ज़्यादा दूर होते हैं बाजार से को में बरकर लाया जाता है बजार में ट्रक जो सब्द है वो फ्रेंच बासा के ट्रक्ट्वर से लिया गया है लिखते हैं ट्रक सब्द फ्रेंच बासा के ट्रक्ट्वर से लिया गया है ठीक है इससे लिया गया है जिसका अर्थ होता है बांटना या अदला बदली करना है जिसका अर्थ बांटना या अदला बदली करना होता है ठीक है तो यह फ्रेंच बासा के ट्रक्ट्वर से लिया गया है जिसका अर्थ बांटना या अदला बदली करना होता है इसमें शिगर ख्राब ने होने वाले सब्जियों जैसे आलू, तर्बुज, खर्बुज, ककड़ी, आदी की खेती की जाती है इनमें इन सब्जियों की खेती की जाई जो जल्दी से खराब नहीं होने वाली होती है ट्रक गार्डनिंग में सब्जियों को दूर तक बाजार में वित्रण है तो बेजी जाती है ठीक है, इनको दूर तक बाजार में वित्रण है तो बेजी जाएगी इनकी विसेश्था है ट्रक गार्डनिंग की मुख्य कौन-कौन से विसेश्था होती है ट्रक गार्डनिंग की विसेश्था है क्या-क्या विसेश्था होती है सबसे पहले अजिदी अपनी बात करें विसेश्था होगी इनका छेत्रफल विस्त्रित या बड़ा होता है सीमित नहीं होता बुमे की किम्मत कम होती है बुमे की किम्मत क्या होगी कम होगी तीसरा पॉइंट बात करते है यह बाजार से अधिक दोरी पर होते है इन में परिवन खर्च अधिक होता है अधिक होता है परिवन पर अपने खर्च जाता करना पड़ेगा इसके बाज में वर्स में एक या दो फसले ही ली जाती है छटा सबजियों को शाम के समय तोड़ कर बाजार में बेजा जाता है शाम कुशन में तोड़ी जाएगे और बाजार में बेजी जाएगे इन में इन फार्मों में मसीनों का प्रियोग अधिक होता है आठवा इन में सिग्रता से खराब नहीं होने वाली सबजियों को लगाया जाता है ठीक है यह होता है अपना चैप्टर कम्प्लीट अगला चैप्टर अपने नर्सरी यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए लाइक कीजिए जो कुछ डाउट हो उसको कॉमेंट कीजिए और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में बेल आइकन को दबाईए जिससे लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको इस पर मिलेगे और अधिक जानकारी और पीडियो और बहुत सारे परशनों के लिए आप हमारे टेलेग्राम चैनल को जोईन कर सकते हैं जिसके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है थैंक्यू, थैंक्यू स्वामाच मिलते हैं अगली वीडियो हैं नए लेसन के साथ तब तक तेरे गुडबाई, टेक केर